हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में ADANI POWER और Adani wilmar के शेयर के बारे में। ADANI POWER Adani wilmar दोस्तों डेफिनेटली अभी काफ़ी अंडर प्रेशर काम करते हुए देखने को मिल रहे हैं। फ्राइडे के सेशन में आपने एक गिरावट देखी, ऑलमोस्ट 4% के करीब स्टॉक गिरते हुए देखने को मिले। एंड लगातार यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि स्टॉक्स जो है वो डेफिनेटली इतना बढ़िया नहीं कर पा रहे हैं जितनी एक्सपेक्टेशंस होती है, राइट। तो इंपॉर्टेंट क्या है कि कुछ और अपडेट्स निकल के आए हैं, कुछ और इंपॉर्टेंट यहाँ पे दोस्तों टारगेट्स निकल के आए हैं, कुछ एक्सपर्ट्स के द्वारा इनके ऊपर कहा गया है। तो सब कुछ हम इस वीडियो में बात करेंगे, तो डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, तो पूरा देखिएगा। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगता है तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। सो दोस्तों सबसे पहले तो ADANI POWER के ऊपर बात करते हैं। अब ADANI POWER के बारे में अगर आप एक बात साफ-साफ देखेंगे तो फ्राइडे के दिन 355 पे खुला, 358 तक गया, लेकिन बहुत गिरावट हो गई, राइट। शेयर ऑलमोस्ट अपने अब 52 वीक हाई से 100 पॉइंट्स जो है वो टूट चुका है। 100 रुपये दोस्तों शेयर अपने हाई से आपको देखने को मिलेगा, गिर चुका है। काफ़ी कम बार ऐसा देखा गया है कि इतनी बड़ी गिरावट आपको ADANI POWER में आती हुई देखने को मिले। लास्ट एक महीना ADANI POWER के शेयर होल्डर्स के लिए बिल्कुल भी बढ़िया नहीं घटा है, 15% शेयर टूटा है। और लास्ट 6 महीने में जो अच्छी तेज़ी आपको देखने को मिली थी, अगर मैं इसके हाई से आज कंपेयर करता हूँ तो स्टॉक जो है वो ऑलमोस्ट दोस्तों आपको देखने को मिलेगा क्लोज टू 23-24% टूट चुका है। 24-25% स्टॉक जो है वो गिर चुका है और गिरावट होती हुई देखने को मिल रही है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है, सबसे पहले तो ये आप समझिए। सबसे बड़ा रीज़न क्या है कि स्टॉक जो है वो डेफिनेटली बहुत बढ़िया किया तो एक प्रॉफिट बुकिंग बननी चाहिए थी। लेकिन दूसरा जो सबसे बड़ा रीज़न है इसकी गिरावट का वो था दोस्तों जो इसके ऊपर रिपोर्ट्स निकल के आई। ऐसा नहीं कि ADANI POWER के ऊपर ही, होल पूरे आप ग्रुप के ऊपर देखेंगे तो कभी कभार थोड़ी सी नेगेटिव रिपोर्ट्स आती हुई देखने को मिली, जिसका एक मेज, मेजर रीज़न आप कह सकते हैं कि पूरे ग्रुप के ऊपर अफेक्ट पड़ा है। ADANI POWER अकेला नहीं गिरा है, Adani wilmar भी गिरा है। अब बाकी के अगर आप शेयर्स देखेंगे अडानी पोर्ट्स भी गिरता हुआ देखने को मिला है, अडानी विल आपको देखने को लगा एंटरप्राइजेस में भी गिरावट आई है। तो पूरा ग्रुप जो है वो आपको टूटता हुआ देखने को मिला है, because market में डेफिनेटली अभी सेंटिमेंट अडानी ग्रुप को लेकर इतना पॉजिटिव नहीं देखने को मिला, क्योंकि कुछ रिपोर्ट्स ऐसी निकल के आ गई, कहाँ कहीं कहा गया कि ओवर लिवरेज्ड है, कहीं कहा जा रहा है कि यहाँ पर फोकस जो होता हुआ देखने को मिल रहा है वो बाहर के फंड्स का ज़्यादातर इस पर देखने को मिल रहा है, तो ये भी एक नेगेटिव साइन है। कहीं कहा गया कि इतना डेट रिटर्न हो चुका है कि कंपनी जो है वो आगे चल के नहीं टिक पाएगी। तो डेफिनेटली बहुत कुछ दोस्तों रिपोर्ट्स निकल के आई, जिसका एक मेजर रीज़न सारी अगर आप देखेंगे पूरी ग्रुप के सारे स्टॉक्स पर पड़ा और सब में गिरावट आई। अब ADANI POWER के होल पे हम बात करते हैं कि क्यों गिर रहा है।
तो उससे पहले एक अच्छी खबर के ऊपर बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे टॉप पावर स्टॉक्स के बारे में चर्चा की गई है। इसमें अडानी ग्रुप के दो स्टॉक है, एक अडानी ट्रांसमिशन जिसका भी दोस्तों काम आपको बेसिकली पावर का ही देखने को मिलता है, लेकिन इसमें जो नाम है वो ADANI POWER का भी जो है वो आता हुआ देखने को मिला है। इसमें कहा गया है कि ADANI POWER जो है वो डेफिनेटली इंडिया की लीडिंग रिन्यूएबल एनर्जी प्रोड्यूसर्स है और उनका मानना है कि जिस प्रकार से कंपनी का प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है, कंपनी जो ऑफर कर रही है और जो इंस्टॉल कर रही है लगातार, कंपनी के पास अगर आप देखेंगे capacity of 660 megawatt wind projects company के पास है और प्लान किया गया कि 1500 मेगावाट का रिन्यूएबल एनर्जी एसेट्स लगाते हुए देखने को मिल गए बाय 2020। ADANI POWER उन्होंने कहा है कि वो एक वेल पोजीशनड है, बेनिफिट मिलता हुआ देखने को मिलता है जो भी कंट्री की ग्रोइंग एपेटाइट है और रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज के अंदर जिस प्रकार की ग्रोथ है उसका एक अच्छा इंपैक्ट ADANI POWER पे नजर आता हुआ देखने को मिल सकता है। ये एक रिपोर्ट आती हुई देखने को मिली, इसमें चर्चा की गई है। बट गिरावट क्यों हो रही है? तो दोस्तों इसके ऊपर एक सवाल पूछा गया कि अभी करंटली जो गिरावट होती हुई देखने को मिल रही है वो क्यों, एक एक्सपर्ट से पूछा गया तो उनके द्वारा साफ-साफ कहा गया कि जो स्टॉक्स है ADANI wilmar और अडानी आपको देखने को मिलेगा पोर्ट्स, वो वो अभी मेंटेन करके चलते हैं कि उनको लगता है कि हाँ यहाँ पर भी पोटेंशियल है टू ग्रो, लेकिन बाकी के स्टॉक्स में वो कह रहे हैं कि डेफिनेटली थोड़ी बहुत आपको फॉल आता हुआ देखने को मिल सकता है। इसमें पावर का नाम भी है। क्यों आता हुआ देखने को मिल सकता है? Because साफ-साफ है कि स्टॉक्स जो है वो डेफिनेटली इतना चल चुके हैं और इन टर्म्स ऑफ वैल्यूएशन उनकी वैल्यूएशन हाई देखने को मिलती है from the competitive peers. See valuation high होना, वैल्यूएशन में दिक्कत आना डेफिनेटली एक बार मार्केट का सेंटिमेंट हिलाने के लिए काफ़ी होता है। और वही दोस्तों गिरावट का मेजर रीज़न है कि लगातार दोस्तों जो गिरावट आपको आती हुई देखने को मिल रही है, मुझे लगता है, मेरे को भी यही, मेरा भी पॉइंट ऑफ व्यू यही है साफ-साफ कि बहुत चल चुके थे। हमेशा दोस्तों आपको ये बात समझ के चलनी पड़ेगी कि अगर शेयर्स बहुत चल गए तो एक समय आएगा जब उनमें गिरावट होगी, गिरावट ऐसी होगी कि वो लगेगा कि अरे यार ये तो बहुत अच्छे स्टॉक्स थे। बट ये बात ध्यान रखिएगा कि अगर हर बार अच्छा हो जाता तो डेफिनेटली हर जना पैसा कमा जाता। आपको हमेशा याद रखिएगा कभी भी स्ट्रेट लाइन देखने को नहीं मिलेगी कि हम सिर्फ ऊपर जाते हुए देखने को मिल रहे हैं, नहीं, कभी कभार गिरावट का सामना भी होगा और वो गिरावट का सामना करंटली हो रहा है। मार्केट भी तो गिर रहा है, ऐसा तो है नहीं कि देखिए सिर्फ शेयर ही गिर रहे हैं। मार्केट जब नीचे था तब भी ADANI POWER ने बढ़त दिखाई, ये अपना आप में एक बहुत आ, आ, बड़ी चीज़ थी जो हुई उस समय। लेकिन आज अगर मार्केट में सपोर्ट नहीं है और उसके साथ शेयर नीचे आ रहा है तो I think आप उसको गलत नहीं ठहरा सकते हैं, because market में भी तो आपको डेफिनेटली गिरावट देखने को मिल रही है, मंदी देखने को मिल रही है। और यहाँ पे भी अगर गिरावट आ रही है तो ये एक गिरावट अपॉर्चुनिटी होती है। अच्छी बात होती है कि वैल्यूएशन जिसको हम क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं पहले, वो हो सकता है कि इनलाइन आ जाए, फिर से जैसे ही मार्केट बढ़ेगी तो याद रखिएगा वैल्यूएशन भी तो एडजस्ट होगी, कंपनी के नंबर्स आएंगे तो वैल्यूएशन भी तो एडजस्ट होगी। तो वो सब चीज़ों को आपको समझ के चलना है। सी शेयर्स हमेशा बढ़ेंगे तो डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पर हर जना पैसा कमा लेगा, हर जना सोच लेगा कि यार ये तो बस बढ़ते ही रहेंगे। नहीं यार, कभी ना कभी तो थोड़ा बहुत गिरावट का सामना करना पड़ेगा और वही गिरावट का समय जिस समय आप किसी शेयर को होल्ड कर लेंगे तो डेफिनेटली वो ही आपका टाइम दिखाता है कि हाँ उस बुरे समय में मैं साथ था तो डेफिनेटली अच्छा समय भी मुझे दिखाएगा। और ये ADANI POWER के शेयर होल्डर्स के लिए मैं कह सकता हूँ कि कोई ज़्यादा बढ़िया समय शुरुआत में नहीं था। शुरुआत में क्या मतलब इतने सालों तक हमने वेट किया, आपने वेट किया और इतना टाइम दिया स्टॉक को, मतलब आप समझ लीजिए कि 2012 से 2020 तक 24-25% रिटर्न नीचे गए हैं, मतलब आप 8 साल तक कुछ कमाया नहीं। बस ये आ, अभी दो से दो साल में कहूँगा मेनली जहाँ पे शेयर चलना चालू किया है, एक बिग बुल रन दिखाना चालू किया है, तो वो एक टाइम के साथ आता है, आपको पेशेंस रखना पड़ता है, किसी में लंबा समय किसी में छोटा समय, ये बात इंपॉर्टेंट है। ओवरऑल मेरा व्यू यही है कि लॉन्ग टर्म के लिए अभी भी गाड़ी बहुत सही है, होल्ड करना है, वेट कर सकते हैं डेफिनेटली एंट्री के लिए, क्योंकि मुझे लगता है कि थोड़ी बहुत गिरावट अभी बाकी है, ये थोड़ा सा और नीचे जाने की बिल्कुल चेष्टा रखता है। अब Adani wilmar, सी Adani wilmar के Q2 के अपडेट निकल के आए, डेफिनेटली डिसअपॉइंटिंग थे। Q2 का अपडेट जो निकल के आया वो इतना बढ़िया आपको देखने को नहीं मिला। Adani wilmar ने ये कह दिया कि जो एडिबल ऑयल की प्राइसेस है, भले वो पाम ले लीजिए, सोयाबीन ले लीजिए, सनफ्लावर ले लीजिए, वहाँ पर शार्पली हमने डिक्लाइन देखा है और सितंबर क्वार्टर के अंदर डेफिनेटली जो ट्रेंड है वो मोर और लेस प्री कोविड लेवल्स तक आ चुका है। और जैसे दोस्तों ये बयान निकल के आया, मार्केट्स के अंदर कह सकते हैं कि डेफिनेटली इसको लेकर नेगेटिव चालू हो गया, stock almost four and half percent नीचे तक चला गया, बाद में थोड़ा बहुत रुका, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात आ, ये थी कि साफ-साफ दिक्कत वाली बात ये वाली निकल के आई दोस्तों कि ग्रोथ जो है वो डेफिनेटली कंपनी को लग रहा है कि हो सकता है कि इस बार बहुत ज़्यादा देखने को ना मिले। ओवरऑल रेवेन्यू जो जुलाई सितंबर क्वार्टर में कंपनी ने कहा है कि वो ग्रो होगा सिंगल डिजिट। सो ये बात है कि हाँ अभी थोड़ी बहुत बिजनेस के अंदर जो डिसरप्शंस आए थे उसका असर अब आता हुआ देखने को मिल रहा है। Q2 के अपडेट्स में साफ-साफ दिखा, Q2 के नंबर्स में भी दिख सकता है। तो टू बी प्रिसाइज अगर अभी गिरावट और बढ़ जाती है तो उसके अंदर साफ-साफ कंपनी के जो नंबर्स निकल के आए हैं, Q2 का अपडेट, Q2 के क्वार्टरली नंबर्स निकल के नहीं आए, फाइनेंशियल रिजल्ट्स निकल के नहीं आए, एक अपडेट निकल के आया है जिसमें कहा गया है साफ-साफ कि हाँ दिक्कतें नज़र आ रही है, करेंसी डेप्रिसिएशन से भी दिक्कत आ रही है, मार्जिन पे भी इंपैक्ट पड़ता हुआ देखने को मिल रहा है और हो सकता है कि ADANI POWER, Adani wilmar बेसिकली यहाँ से थोड़ा सा आपको और नीचे आता हुआ देखने को मिले, because company के बारे में तो ये लग रहा है कि उन्होंने कहा कि हमने पाम ऑयल, सोयाबीन ऑयल की जो प्राइसेस उसको ड्रॉपली मतलब ड्रॉप हुए, वो शार्पली ड्रॉप होते हुए देखने को मिले and seventeen fifty dollar, eighteen fifty dollar जो जून में चले गए थे, साढ़े आठ सौ से ग्यारह सौ डॉलर प्रति टन अब मिल रहे हैं। तो आप समझ लीजिए क्या गिरावट आती हुई देखने को मिली है। तो इससे कंपनी के ऊपर भी एक इम्पैक्ट पड़ता हुआ देखने को मिलेगा, हाईली ऑन मार्जिन्स। तो इस बार के मार्जिन्स तो मतलब हो सकता है कि आपको चौंका दे, डरा दे, तो इस बार के नंबर्स हो सकता है कि थोड़े से नेगेटिव रहते हुए देखने को मिले। बट जैसा मैंने पहले भी कह रखा है कि याद रखिएगा ये एक दो क्वार्टर की बात होती है, एक दो क्वार्टर हो सकता है कि बुरे आते हुए देखने को मिले, because कितनी चीज़ें आई है। सबसे ज़्यादा अगर इम्पैक्ट किसी को पड़ता हुआ देखने को मिला ना वॉर से, तो वो डेफिनेटली सनफ्लावर ऑयल था, और वो इस इसका डेफिनेटली एक होल बिजनेस है सनफ्लावर ऑयल आना बेचना हमारी कंट्री के अंदर, because Adani wilmar के लिए बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन था, तो वो एक दिक्कत आ गई। भले कंपनी कितना ही कह दे कि हम तो दूसरे पे शिफ्ट हो जाएंगे, बट याद रखिएगा जिसको जो चाहिए होता है उसको उसी पे जाना रहता है ना। तो यही बात है जो जिसका सबसे बड़ा असर पड़ता हुआ देखने को मिला एंड डेफिनेटली अब वो रिफ्लेक्ट भी हो रहा है। स्टॉक के ऊपर बात करें तो शेयर में अच्छी खासी गिरावट हो चुकी है, मतलब Adani wilmar तो बहुत गिर चुका है, साढ़े नौ परसेंट आपको देखने को मिलेगा लास्ट एक महीने में। लास्ट छः महीने में भी अब रिटर्न्स तो गायब हो चुके हैं, मतलब एक परसेंट स्टॉक डाउन जाता हुआ देखने को मिला है। यानी जो हाई लगे थे आठ सौ अठहत्तर रुपये के, जो लग रहा था कि इस बार छूने की कोशिश करेगा, अब बहुत दूर है। और आई थिंक चालीस पचास रुपये की गिरावट अगर और आ जाती है तो मैं बहुत ज़्यादा चौंकूंगा नहीं, हो सकता है कि उससे ज़्यादा भी आ जाए, बट ये है कि उसके बाद ही अपॉर्चुनिटी मिलेगी। और Adani Wilmar I think portfolio में अगर आप रखते भी है for a longer time, it's it's only going to be beneficiary, because याद रखिएगा ये एक दो क्वार्टर की बात है, हो सकता है कि आपको क्यू टू जो बुरा आता हुआ देखने को मिल सकता है, प्रोबेबिलिटी हाई है, क्यू थ्री भी थोड़ा बहुत उसमें आता हुआ देखने को मिले दिक्कत, या फिर क्यू थ्री से नंबर जो है वो आपको वापस से सुधरते हुए देखने को मिले, इसकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी। तो वही है कि आपको आने वाले क्वार्टर्स में उसका रिफ्लेक्शन वापस आता हुआ देखने को मिलेगा अगर अभी गिरावट हो जाती है तो। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, आपका क्या मानना है कॉमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you friends watching this video.